नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं हूं अभिनव प्रशांशु पांडे और आप सभी का स्वागत है अभीप्सा की पूरी टीम की तरफ से। हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यानी कि पूर्व प्रश्न पत्रों में पूछा गया प्रश्नों के बारे में चर्चा कर रहे हैं। ये है हमारा एग्जाम सीरीज मिशन 2023। कक्षा 12वीं की भौतिकी के लिए तो मैं पढ़ा रहा हूं, लेकिन इसके साथ साथ आप सारे सब्जेक्ट्स, चाहे वो टेंथ क्लास की बोर्ड हो या ट्वेल्थ क्लास की बोर्ड हो, इसके सारे स्टडी मटेरियल और सारा सपोर्ट आपको अभीप्सा के प्लेटफॉर्म में मिलता है। ये सारी फैसिलिटीज़ हमारे एप्लीकेशन में भी अवेलेबल है। वहाँ पर जाकर जब आप एग्जाम सीरीज मिशन 2023 देखेंगे तो न सिर्फ आपको हमारे वीडियोस बल्कि हमारे एडिशनल कंटेंट जैसे कि माइंड मैप, शॉर्ट नोट्स और ये सारी चीज़ें मिलेंगी। अगर 12वीं के बाद में आपको करियर चूज़ करने में या किस कॉलेज में जाना है, आगे मुझे क्या करना चाहिए, ऐसा कोई कन्फ्यूजन है तो ऐसी स्थिति में भी अभीप्सा आपको करियर गाइडेंस देने में सक्षम है। तो प्लीज़ हमारा एप्लीकेशन इंस्टॉल करें और उसके बाद में हमसे लगातार जुड़े रहें। तो मिलते हैं, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हम लोगों ने पूर्व प्रश्न पत्रों को देखा था <coughs> 2021 में पूछे जाए गए इस प्रश्न के बारे में हम लोगों ने चर्चा की। इसके बाद में जो है हम लोगों ने एम्पियर के सर्किटल लॉ का जो है उपयोग करते हुए धारा को परिभाषित भी किया। अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। ये प्रश्न पूछ रहा है कि अमीटर और वोल्ट मीटर में अंतर क्या है। देखिए, बात यह है कि जब भी आप प्रश्नों का जो है उत्तर दे रहे होते हैं तो आपकी कॉपी जिस आदमी के हाथ में है, जो टीचर आपकी कॉपी चेक कर रहे हैं, उनके पास में बहुत सारा काम होता है। उनको बहुत सारी कॉपियां जांचनी होती हैं और आपके अतरंगी उत्तरों को देख के उनका दिमाग खराब हो सकता है। इसलिए सबसे पहली बात कि जब भी आप उत्तर लिखें, खास करके अंतर स्पष्ट करने वाला, इस प्रकार से ही लिखें जहां आप क्रमांक डालते हैं, फिर किस आधार पर आपने ये अंतर स्पष्ट किया है और फिर जो है उन क्वांटिटीज़ के बारे में बात करते हैं। इससे होता यह है कि आप यहाँ पर कुछ भी लिखें लेकिन आपके आधार बिंदु देखकर आपके शिक्षक को आपके ऊपर भरोसा हो जाता है, जो कि बहुत ज़रूरी है जब आप कोई परीक्षा दे रहे हो। तो आइए बात करते हैं। यहाँ पर देखिए उपयोग, भाई अमीटर का उपयोग किस कार्य में किया जाता है? अमीटर का उपयोग जो है धारा नापने के लिए किया जाता है, ठीक है। जबकि वोल्ट मीटर का जो है उपयोग विभव नापने के लिए किया जाता है, ठीक है। अब अगली बात करते हैं <coughs> शंट की स्थिति। जब भी हम जो है एक गैल्वेनोमीटर लेते हैं तो इस गैल्वेनोमीटर के समांतर में हम जो है शंट रेजिस्टेंस लगा देते हैं और ये अमीटर बन जाता है। जबकि हम एक गैल्वेनोमीटर लेके यदि शंट शंट के शंट को जो है इसके श्रेणी क्रम में लगा दें तो यह वोल्ट मीटर के भांति व्यवहार करने लगता है। फिर परिपथ में जोड़ने का तरीका क्या है? तो जब भी हमें कोई धारा नापनी होती है तो हम अमीटर को हमेशा परिपथ में श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं, लेकिन जब हमें किन्हीं दो बिंदुओं के बीच में विभव नापना होता है तो हम हमेशा हम हमेशा परिपथ में वो वोल्ट मीटर को श्रेणी समांतर क्रम में जोड़ते हैं। अच्छा, आदर्श प्रतिरोध कैसा होना चाहिए? अमीटर में जो हम लोगों ने शंट प्रतिरोध लगाया हुआ है, आदर्श रूप से अमीटर के लिए शंट प्रतिरोध बहुत ही कम होना चाहिए, न्यूनतम या फिर नगण्य इसकी जो है वैल्यू होनी चाहिए। जबकि वोल्ट मीटर में जो शंट है उसको जो है हम लोगों ने शंट प्रतिरोध को हम लोगों ने इसके श्रेणी क्रम में रखा है और यहाँ पर जो है शंट प्रतिरोध का मान बहुत अधिक या अनंत हो सकता है। इस प्रकार से हम लोगों ने चार अंतर स्पष्ट किए। अगर आपसे ये प्रश्न पूछा जाएगा तो दो या तीन अंक के लिए पूछा जाएगा और आप सही ढंग से उत्तर दें तो आपको पूरे में पूरे नंबर मिल सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।